नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में केंद्र सरकार के सेवा नियुद्त कर्मचारियों के लिए एक बड़ी खबर निकल कर आई है तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाले तो यह हाली में 8 दिसंबर 2020 को मिनिस्ट्री और परस्नल पब्लिक ग्रिवेंस से स्पेंशन डिपार्टमेंट और परस्नल एंट रेनिंग गवारा एक ओपिस्ट में रम जारी किया गया है जिसमें कहा गया है तो इस ओपिस में रंडम में क्या कहा गया है साथ में ट्राय द्वारा ये जो अजिस उचना जारी की गई है तो इस अजिस उचना में कौन-कौन से पदोकार जिक्र किया गया है तो इसके बाल में आप सभी को पूरी जानकारी देने वाले तो आप इस वीडियो के साथ अंतित्र बने रहे हैं ताकि यह जो अपडेट है तो इसकी पूरी जानकारी आप सबी को मिल सके और इसी तरह के अपडेट जानने के लिए अगर आप ने चानल को अभी तक सब्स्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो रेट करणर का बटन है उसे प्रेस करके आप चानल को अभी सब्स्राइब करके रख लिए ताकि बोविश्य में जो भी अपडेट आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके तो चलिए दोस्तों केंद्र सरकार के रिटाइड करमचारियों के लिए यह जो बड़ी खुश लेकिन अभी भी सरकार उन्हें काम करने का एक और मोका दे रही है इस संबंद में ताजा खबर यह है कि अब सरकार अपने रिटाइर करमचारियों को पॉंट्रैक्ट बेसी यानि अनुबंद पर नोक्री देगी इन नियोक्तु के बाद कई करमचारियों को सीधा फाएगा लापडाउन के बाद कई विबागों से सेवा निर्त हुए करमचारियों अधिकारियों को वैसे भी अनुबंद के आदार पर सेवा का अवसर दिया गया है जिन पदों पर यह नोक्री दी जाएगी उनमें सलाकार, निजी सहा एक, निर्देशक, आधी तक्निकी पत शामिल सरकार मंत्रले से सवाल पूछ रही है, जानकारी ले रही है कि कांट्रेक बेस पर जो नियुक्ती दी जाएगी उन्हें कितना पैसा दिया जाएगा, इसमें मनुद्वे बत्तों का विचार चल रहा है, मंत्रले ने जानकारी दी है, इसके बार अब इन अनुबंदी करमचा की तरह सारे बत्ते नहीं मिलेंगे, लेकिन यदि उन्हें किसी काम से टूर पर बेजा जाएगा, तो बकाया यात्रा बत्ता टिये दिये दिया जाएगा, केंद्रिय कार्मी के वो प्रसिक्शन विबाग यानि डियोपिटी ने इस बारे में एक सच्चियों की समिति का गठ नहीं होगा, यहाँ बात गोर करने योग्य है कि इसमें उनकी पेंशन, नया वेतन दोनों को शामिल किया गया है, इन करमचारियों को मासिक वेतन का भुकतान किया जाएगा, इन्हें इंक्रिमेंट का लाग नहीं दिया जाएगा, अनुबंद की अवदी एक साल की होगी, यदि कोई पूरो करमचारी या अधिकारे बतोर सला का लियुक्त किया जाता है, तो उसे भी समान वेतन दिया जाएगा, उसके बाद यहाँ पर लियु, भत्ते, वेतन और कारेकाल का नियम क्या होगा तो बताया गया है, उधारंग के लिए यदि किसी करमचारी को सेवा न दिया जाएगा, इस सेवा की अवधी एक साल की होगी, इस दोरान उन्हें इंक्रिमेंट या महेंगई बत्ते का लाप नहीं दिया जाएगा, गुरुव बत्ता नहीं मिलेगा, वे एक महेने में देर दिन का अवकाश ले सकेंगे, यदि उनका कारेकाल ठीक पाया तो सेवा में इजाफा करते हुए एक साल का विस्तार किया जा सकता है, सेवा निरुत्ति के बाद यह अवधी पास साल से अधिक समय के लिए नहीं बढ़ा जाएगी, जब तक डियो पिटी का अंचिन ड्राफ बनकर सामने नहीं आ जाता, तब तक केंद्र सरकार इन नियोक्तियों के पॉब्लिक रिवेंस से स्टेंश एंड डिपार्टमेंट और पर्सनल और ट्रेनिंग द्वारा आठ डिसंबर 2020 को जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है, इंगेजमेंट आप पर संट इन दी मिनिस्ट्री और पर कोर्पोरेट अफेस रिगार्डिंग तो यहां पर यह ज जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है, the undersign is directed to circulatory vacancy circular number A12034-01-2020, ADD1 dated 26th of November 2020, received from Ministry of Corpulet Affairs who have initiate applications from retired central government servant for engagement as consultant on contract basis initially for a period of one year from the date of engagement. In case of any further clarification, applicants are requested to contact the concern ministry or department to gather, यहां पर यह जो circular यहां पर जारी किया गया है, जिसमें इन vacancies के बारे में जानकरी दी गई है, उसके बाद यहां पर अगला जो circular है तो यहां पर ट्राइमें जो नियुक्ती है तो उसके संदर्रों में जारी किया गया है, तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पार है कि भारतिय दूर संचार विनियम एक प्रादिकर यानि टेलिकॉम रेगलिटरी अथरूटी ऑप इंडिया द्वारा भी यह जो वैकंसी से तो उन्हें फील करने के लिए यह जो नोटिफिकेशन है वो 4 दिसंबर 2020 को जारी किया गया है, जिसमें यह जूनि पर दिया हुआ है, तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्रिप्शन में मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप यह जो और दन की कॉपी है, साथ में यह जो पूरा का पूरा आपिस मिमरंडम यहां पर जारी किया गया है, तो उसे जो आप आसन इससे पढ़ सकेंगे तो जिया, आज के इस वीडियो में यह जो बड़ा अपडेट निकल कर आया था, तो उसी अपडेट के बारे में अभी मैंने आपको इस वीडियो में जान करी दी, वीडियो में दी गई जान करी, अगर आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक देरो कीजेगा, औ और अगर आपने चानल को अभी तक सब्स्राइब में ही किया है तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है तो उसे प्रेस करके आप चानल को सब्स्राइब करके रख लिए ताकि बहुशे में जो भी अपडेट आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके अब लिए और यसी तरह के अप्डेट ज안ने के लिए आप ऐसे ही चनल के साथ बने रहें ताकि बहुशे में जो भी अपडेट आए तो उसके बारे में आपको पता चल सके तो जलिए आज के विडियो पे बस इतना ही आगे बीए आपके लिए अप्डेट में आपके लिए लिए विडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके लिए एक लिंक देके रखा है उस लिंक पर क्लिक कर गए अगर आप लिंक करते हैं तो उस टेटिंग अकॉन के लिए आपको कोई भी चार्ज़र देने की जरुवरत नहीं है साथ में कोई भी एन्यूल फी देने की जरुवरत और जब भी आप एक्विटी में शेर खरीदेंगे या फिर बेचेंगे तो उसके ओपर आपको कोई भी ब्रोकरेज देने की जरुवरत नहीं है अगर मान लिजे आपने 100 रुपे का कोई शेर खरीदा और उसे 1.500 रुपे में बेच दिया तो जो 50 रुपे का फाइदा होग तो वह सीधे आपकी जेब में जाएगा इसके ओपर आपको कोई भी ब्रोकरेज चार्जेस देने की दरुवरत नहीं है कोई भी यहाँ पर आपको चार्जेस नहीं है तो इसके लिए अगर आप अकाउन उपन करना चाते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है तो उस लिंक पर क्लिक करके आप घर बेटे आउनलाइन एक डीमैट अकाउन ओपन कर सकते हैं तो चलिए अभी वीडियो में आगे बढ़ते हैं इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बात अन्यवाद अगर आपको कोई सवाल है या फिर कोई कॉमेंट है तो आप इस वीडियो के नीजे जो कॉमेंट बॉक्स है वहाँ पे कर सकते हैं और साथ में दोस्तों अगर आप मेरे चानल पर पहली बार विजिट करें तो मेरे चानल को सब्स्राइब कीजिए और जो उसके बाद बेल का आईकॉन आएगा उसे भी आप प्रेस कर दीजे ताकि मेरे जो आने वाले वीडियोज है वह सबसे पहले आपको देखने को मिल सकें